आपको भी फरमाईशें आ रही होंगी, कुछ तीखा, चटपटा, कुछ अलग बनाने की, क्योंकि सभी को street food खाए काफी दिन भी हो चुके हैं, तो चलिए थोड़ी से extra मिनत लगा के अपनों की ये विश भी पूरी कर देते हैं, ये चार street foods बना के अपनी family को खिला चुकी हो अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है, तो अब बारी आपकी है, तो चलिए देख लेते हैं पहली recipe, which is delicious पापड़ी चाट, पापड़ी बनाने के साथ साथ मुझे वड़ास भी बनाने हैं, तो वड़ा बनाने के लिए मने दो तरह की दाल ली है, एक है दूली मूंग की द दाल और एक उड़त की दाल, दोनों को आपने पूरी राद भर बिगो देना है, आधा अधा कप लिया है मैंने, आप चाहें तो कोई भी एक दाल का इस्तिमाल भी कर सकते हैं, तो पूरी राद बिगोने के बाद या फिर चार से पांच घंटे तक तो आपको बिगोना ही प करने की, ये प्रोसीजर आपका बहुत ही ज़रूरी है, दस मिनट तक आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है, जब तक कि दाल फूल के लाइट ना हो जाए, अगर आप चाहते हैं कि आपके वड़ास बिल्कुल स्पॉंजी बने, बहुत ही सॉफ्ट बने, तो ये स्टैप आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, इसमें कंजूसी ना करें, तो आप देख सकते हैं डाल कितनी लाइट हो गई है, तो अब रेडी कर लेते हैं, डो पापड़ी बनाने के लिए, वन कप लिया है मैने मैदा, और वन फॉर्थ कप लिया है सूजी, अब इसमें डाला ह थोड़ा सा सॉल्ट और साथी डाला है, जीरा, आप अजवाइन भी यूज़ कर सकते हैं, और दो चम्मच के करीब मैने यहाँ पर ओयल डाला है, मोयन के लिए, इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, फ्लार को तेल के साथ दबा के मिक्स करें, जब तक यह इस तरह से पापड़ी के लिए चाहिए होगा, 5-7 मिनट इसे गूनने में लगाएं, उसके बाद इसको आदा घंटा रेस्ट करने के लिए रखतें, वड़ा बनाने के लिए दाल रेडी है, और पापड़ी बनाने के लिए डो रेडी है, अब रेडी कर लेते हैं इमली की चटनी, क्य इमली की चटनी के बिना ये चाट बिलकुल अधूरी है, एक लिटर पानी में मैंने 250 ग्राम्स इमली डाली है, मुझे इमली सीर्स के साथ मिली थी, अगर आपको बिना सीर्स के मिल जाए तो बहुत अच्छा, इससे सीर्स को अलग करने में लगने वाला टाइम भी बच जा इसके सीर्स और जड़े अलग करते जाएं, ये स्टैप आपको तभी फॉलो करना पड़ेगा, अगर इमली में सीर्स हैं, अगर सीर्स नहीं है तो आप ये स्टैप फॉलो करने से बच जाएंगे और डारेक्ट इसको ग्राइंड कर सकते हैं, अभी इसके सारे सीर्स और तटका रेडी करेंगे, सबसे पहले कडाई में थोड़ा सा ओयल डाला है और इसके बाद हींग और जीरा डाल दिया है इसके बाद डाल देंगे ये पल्प 15-20 मिनट हम इसको अच्छे से बॉयल करेंगे थोड़ा सा पानी मैंने इसमें आट किया है क्योंकि काफी देर ये जिसे टेस्ट काफी अच्छा आता है गरम मसाला पड़ो डाला है रेड चिली पड़ो डाला है और डाला है ब्लैक पेपर थोड़ी से मैं इसमें शुगर भी डाल रही हूं ताकि चटनी बहुत खटी ना हो जाए मसाले सारे डाल दे हैं आप 15-20 मिनट इसे अच्छे से पक लिए ख्यार रहे यह रोटी बहुत थिन नहीं होनी चाहिए और बहुत थिक भी नहीं होनी चाहिए किसी कटर की हल्प से आप एक ही साइस की पाप्रियां काट सकते हैं प्रेस करें तो इस तरह की पाप्री आपके प्रेश रेडी हो जाएगी देखिए बहुत थिक भी नहीं है बहुत थिन भी नहीं है तो इस तरह से मैं सारी पाप्रियों को एक साथ बेल के साइट रखती जाओंगी और उसके बाद फोक की हल्प से आपको इसमें होल करने हैं ताकि ये फूले नहीं क्योंकि जो पापड़ी फूलने लगेगी वो क्रिस्पी नहीं बनेगी तो 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं चटनी भी तयार हो गई है पानी कितना सूख चुका है और काफी थिक हो गई है तो इतनी ही थिक चटनी हमें चाहिए आप इसे साइट रख के ठंडा होने दें तब तक हम फ्राइ कर लेते हैं वड़ाज और पापड़ियां तेल गरम हो तो इसको भाब दूस्की हमें अजंदा करें तो फिर से हम इनको फ्राइ करेंगे जब तक ब्राउण नहीं हो जाते है कि यह चेत देना है उसके बाद करने पानी डालना हैEd साल्टा सथा और सारे वड़ाज उसमें डिप कर देने हैं ताकि अच्छे से सौफ्ट भी हो जाएं और थोड़े सौल्टी भी हो जाएं दहीं वड़ाज की रेस्पी में पहले भी शेर कर चुकी हो ने क्यूंकि हम पापड़ी चार बना रहे हैं तो इनने बस निकालते जाएं और ठंडा होने दें वड़ाज रेडी है, पापनिया रेडी है, इमली की चटनी रेडी है आलू मैंने कुछ बॉइल करके रखती हैं और आप रेडी कर लेते हैं और चटनी रेडी हो जाएगी, वड़ाज को पानी में डिप की होई 15-20 मिनिट हो चुके हैं तो बस इसको हलका हलका प्रेस करके मैं निकालती जा रही हूँ तो आप ने देखा कितनी परफेक्ट और क्रिस्पी पापड़ी हैं रेडी हुए तो कोई भी प्रेट रेडी करने से पहले जितनी पापड़ी हैं आपको उसके लिए चाहिए उसे इमली की चटनी में डिप कर दें और उसके बाद प्रेट लगाएं प्रेट में रखे हैं तीन वड़ा तो उसके बाद उसमें डाल दिया है थोड़ा सा दही इमली की चटनी साथ ही डाल देंगे इसमें ग्रीन चटनी ये चटनी आप अपने टेस्ट की अकॉडिली डाल सकते हैं उसके बाद dip की हुई पापड़ी है इसमें डाल देंगे उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ boil के हुए आलू इस चार्ट के लिए ये सब चीजे तो essential ही हैं उसके बाद मैंने भुना हुआ जीरा powder डाला है थोड़ा सा black salt डाला है चार्ट मिसाला powder डाला है और उपर से डाल दी है save save डालना optional है आप चाहें तो इसमें अनार के दाने भी डाल सकते हैं तो बस आपकी पापड़ी चार्ट रेडी है उसके लिए मैं चाहिए होंगे boil आलू तो मैंने लिए हैं आपे 5 boil आलू थोड़ा सा कटा हुआ पुदीना डाला है कटा हुआ धनिया डाला है अद्रक डाला है और हरी मिर्ज white salt add किया है थोड़ा सा black salt add किया है साथी डालेंगी थोड़ा सा अमचूर जीरा पवडर डाला है साथी red chili powder बस इसके बाद थोड़ा सा दम लगा के आलूओं को mash कर लें ताकि सारे मसाले भी इसमें अच्छे से mix हो जाएं इसके बाद corn floor या मैदी की जगवा मैं डाल रही हूँ इस पर चावल का आटा तो चावल के आटे से टिकिया बहुती क्रिस्पी बनती है तो दो टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ पर चावल का आटा डाला है और आलूओं के साथ मिला के इसका एक डो रेडी कर लिया है उसके बाद हाथों पर थोड़ा सा ओयल लगाएंगे और इसकी टिकिया बनाते जाएंगे जब तक आप टिकिया रेडी कर रहे हैं तब तक आप तेल रखते हैं गरब होने के लिए तो आप इसको तवे के उपर भी बना सकते हैं या फिर किसी पैन में बना सकते हैं तो पैन की फॉर्म में इनको खाने के बाद अगर नेक्स्ट मील आप काफी सारा सेलड खाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी इससे कि यह आपको डजेस्ट भी हो जाएंगे रुतना हाम भी नहीं करेंगे लेकिन एक्सराइज करना कभी मत भूलिए आलू की टिक्की रेडी हो गई है बस इसे निकाल लेते हैं हम पेपर टाल पे इन टिक्किस को आप दही या चटनी के साथ वैसे भी खा सकते हैं लेकिन अगर आप चना टिक्की चाट खाएंगे तो और भी टेस्टी लगेगी तो एक पैन में थोड़ा सा मैंने डाला है ओल औ और दो लॉंग डाले हैं आज का पेस्ट डाला है मैंने साथी में और साथी डाल दिया है जिंजर गाली का पेस्ट एक से देड़ मिनट तक इसे अच्छे से रोस्ट होने दें उसके बाद ग्राइंड की हुए टोमाटर डाल देंगे आप चाहें तो यहां पे टोमाटो लाना है और अटलीस दस से बारा मिनट तक इसको अच्छे से भूनने देना है चाहें थोड़ा सा पानी भी इसमें आड कर लें ताकि यह सूखे नहीं अब जितना जादा यह मसाला रोस्ट होगा उतना ही आपका चना मसाला यमी बनेगा और उतनी ही टेस्टी बनेगी आप की चना टिक की चाट बस तसली से तड़के को अच्छे से भूनने दें और उसके बाद इसमें आड करेंगे बॉयल के हुए चना जो कि मैं अल्रडी बॉयल ककी रखती हूँ थोड़ा सा पानी डाल के इसको कवर कर देंगे और 7-8 मिनट तक अच्छे से पकने देंगे ताकि चना और ग्रेवी आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं 7-8 मिनट के बाद जब आप लिड हटाएंगे तो चने बहुत ही अच्छे खुश्बू दे रहे होंगे और बहुत ही अच्छे दिख रहे होंगे उसके बाद प्लेट रेडी कर लेते हैं दो टिक्की डाली है ठीक ग्राइब रेडी है अगली रेसिपी कीत आउसके जबसे पीक रर्लिक डाला है इसमें डाल देगे वेजिटेबल की घंजर घाली है तो यह पानी दालेंगे पानी बिल्कुल कम डालेंगे क्योंकि हमें सूपी मैगी नहीं बनानी है इतना डालना है कि मैगी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए उसके बाद इसमें टेस्ट मेकर डाल देंगे और कवर करके पकनी देंगे मैगी के साथ ही दो चीजें हमें और एड करनी है जिने हम अलग से फ्राइ करेंगे तो एक पैन में थोड़ा सा ओयल लेके मैंने लंबे-लंबे स्लाइसिस में कटी हुई शिम्ला मिर्च डाले है साथ ही पनी के स्लाइसिस डाल दिये हैं थोड़ा सा सॉल डाला है यानि कि ब्ल करेंगे और उसके बाद रेडी करेंगे रोल और रोल रेड़ी करने के लिए जो चपातिया मैंने यहां पे ली हैं उन्हें बनाने का तरीका भी बहुत ही सिंपल है एक नाप टीपल स्पून डाल दिया है और पैस इसका भी हमने डो रेडी कर लेना है नॉर्मल जैसे हम जहाद दर टॉटिया जो आपको मिलते हैं, वो मैदे के बने हुए ही मिलते हैं, लेकिन अगर आप होममेड बना रहे हैं, उसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा भी आट कर लें, तो कोई बुरी बात नहीं, रोल्स में तो अनलिम्टेड वराइटी है, बहुत सारे टेस्ट है, लेकिन जो रोल के लिए चपाती आपको बनानी है, वो साइज में थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, और साथी पतली भी होनी चाहिए, इस तरह के रोल्स को बनाना बिलकुल भी मुश्किल नहीं है, बलकि बहुत ही एजी है, तो दोनों तरफ से आपको चपाती को सेक लेना ह है, और उसके बाद डाल दी है, स्वीट चिली सॉस, आप चाहे तो टमेटो केचप का यूज भी कर सकते हैं, इसको रोटी के ओपर अच्छे से फैला देना है, और उसके बाद इसके ओपर डालेंगे हम चाट मसाला, फिर डाल देंगे हम मैगी की फिलिंग, और उसके बाद हम डाल देंगे, इसमें कैपसिकम और पनीर की फिलिंग, धैन हम डाल देंगे इसपे चीज, आप यहाँ पे सलाइस चीज यूज कर सकते हैं, प्रोसेस्ट चीज या फिर मॉजरिला चीज, कोई भी चीज जो आपके पास होँ आप यूज कर सकते हैं, तो लीजिये मैगी च आप चाहें तो अकेली पत्ता गोबी के साथ भी मंचुरीन बना सकते हैं लेकिन इसका जूस हमें निकालना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्जादा पानी होता है इसेलिए पानी नहीं निकालते हैं तो जब हम इनको फ्राइ करेंगे तो ये फट भी सकते हैं तो इसल चीजों को बहुत ही अच्छी से mix कर लेना है उसके बाद इसमें डालेंगे दो चम्मच के round corn flour और साथे डालेंगे दो चम्मच मैदा और बस इसका एक dough ready कर लेंगे तो सबजीयों का एक्स्ट्रा पानी हमने निकाल दिया है साथ इसमें डाल दिया है corn flour और मैदा तो इनके फटने के अब कोई chances नहीं है अब छोटे छोटे बाल्स जैसे भी आप बनाना चाहें तो उनको बनाके side रखते जाएं और इसके बाद हम तेद गरम करेंगे और इंको fry कर लेंगे तेल गरम होना चाहिए लेकिन इतना गरम नहीं होना चाहिए कि डालते ही बॉल्स ब्राउन हो जाएं और वैसे भी हमें इन्हें low medium flame पे fry करना है ताकि यह अंदर से भी अच्छे से पक जाए तो लीजिए सभी मंचूरियन बॉल्स फ्राइ हो चुके हैं इनको हम साइड रख देंगे और उसके बाद रेडी करेंगे इसका तड़का तो एक कडाही में थोड़ा सा ओयल डाला है और उसके बाद इसमें डाल दिया है बहुत सारा गार्लिक क्योंकि गार्लिक इसका मेन इंग्रिडियन्ट है उसके बाद इसमें डालेंगे हम हरा प्याज मैंने डाली है इसमें tomato ketchup साथ ही डाल दिया है red chilli paste आप चाहें तो red chilli sauce भी use कर सकते हैं और उसके बाद इसमें डाल देंगे soya sauce साथ ही एक चमज के रॉंट मैंने इसमें vinegar डाल दिया है यानि की सिरका, थोड़ा सा पानी डालेंगे और 3-4 मिनटे से पकने देंगे, क्योंकि हम ड्राय मंचूरिन बना रहे हैं तो हमें ग्रेवी की ज़रूरत नहीं है, अगर आप से पानी जादा डल जाए, तो आप इसको थिक भी कर सकते हैं, एक चमश कॉनफोर में थोड़ा सा पानी डा साथी गार्निश के लिए दोबारा फिर से डाल देंगे हरा प्याज, तो लिजिए यम्मी ड्राय मंचूरिन रेड़ी है, हमने तो इंज्वाई कर लिया, अब आप भी इंज्वाई करें, और मैं मिलती हूँ आप से नेक्स्ट वीडियो में, तिल देन, बाब बाई, टेक क